Hello everyone, welcome to PKP. आज की क्लास में हम अम्फान तूफान यानी अम्फान साइक्लोन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। और आपको यहाँ से अम्फान साइक्लोन के बारे में सारे पॉइंट बेसिक से लेकर क्या-क्या चीज़ें हैं, उनका नाम कैसे पड़ता है, ठीक है, कौन डिसाइड करता है उनके नाम और इनका इम्पैक्ट क्या पड़ा हमारे इंडिया में, अदर जगह पर इनका इम्पैक्ट क्या पड़ा, ये सब चीज़ें आज हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि साइक्लोन क्या है। अम्फान तो ठीक है, लेकिन साइक्लोन क्या है, चक्रवात क्या है, ठीक है, प्रतिचक्रवात क्या है। तो सबसे पहले हम इनके बारे में बेसिक डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम अम्फान पर चलते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास, जिसमें सबसे पहला टॉपिक है आपका क्या, साइक्लोन। चक्रवात के बारे में आपको जानना है। यह विभिन्न प्रकार की हवाओं का मिश्रण है और जब यह तीव्र गति से ऊपर उठता है तो इसे क्या कहते हैं, चक्रवात कहते हैं। अब यहाँ पर इसको इस तरीके से समझो, मान लो, ठीक है, ये कोई जगह है, तो जो चक्रवात है, चक्रवात में केंद्र पर कम दबाव, यानी कि जब चक्रवात होता है, साइक्लोन होता है, तो ये होता है केंद्र और ये होता है बाहरी साइड, ठीक है। तो यहाँ पर प्रेशर कैसा होगा, प्रेशर यहाँ पर लो होता है, यहाँ पर प्रेशर कैसा होगा, हाई होगा। मीन्स यहाँ पर दबाव कम होता है और बाहर क्या होता है, दबाव बहुत ज़्यादा ही हाई होता है, ठीक है। इसकी वजह से जो हवाएं हैं वो क्या करती हैं, जो विंड डायरेक्शन है, ठीक है, जो एयर डायरेक्शन है वो कहाँ से कहाँ तक होती है, बाहर से अंदर की तरफ आती है एयर डायरेक्शन, ठीक है। जो हवा का मूवमेंट है वो बाहर से अंदर की ओर आती है। और चक्रवात अपने साथ साथ क्या इंक्लूड करता है, आपने देखा है कि चक्रवात में बहुत ज़्यादा ही भारी बारिश होती है, ठीक है, स्टॉर्म यानी कि तूफान आता है और बहुत तेज़ हवा चलती है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि इंक्लूड हो जाती हैं किसमें, साइक्लोन में। तो बेसिक आपको साइक्लोन के बारे में पता चल गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम किसकी, एंटी साइक्लोन की बात करते हैं। प्रति चक्रवात क्या है, इसमें केंद्र में उच्च दबाव। अभी आपने क्या देखा, यहाँ पर केंद्र पर लो प्रेशर था, अब यहाँ पर केंद्र में हाई प्रेशर होगा और बाहर क्या होगा, लो प्रेशर होगा। तो जो हवा का मूवमेंट होगा वो अंदर से बाहर की ओर जाएगा और ये क्या कर देता है, मौसम को साफ कर देता है, ठीक है। और एंटी वर्ड वैसे भी कहीं पर भी लग जाता है तो जस्ट अपोजिट काम करता है, तो साइक्लोन के अपोजिट काम करेगा एंटी साइक्लोन, दैट मीन्स ये क्या करेगा, मौसम को साफ कर देता है, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे चक्रवात हैं, इसके बारे में हमें डिस्कस नहीं करना है आज, ठीक है। विश्व के बहुत सारे चक्रवात हैं, टाइफून जो चाइना सागर से उत्पन्न होता है, ठीक है, जापान चाइना यहाँ कुल होता है ये। टार्नेडो हो गया जो कि अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और मैक्सिको में आया हुआ है। हरिकेन्स हो गया, दक्षिणी अमेरिका के तटीय क्षेत्र में आता है ये, ठीक है, जो कोस्टल एरिया होता है साउथ अमेरिका का वहाँ पर होता है और महासागर से उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये कुछ हैं जो चक्रवात आए हुए हैं पहले। अब आज हमें किसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करना है, अम्फान साइक्लोन के बारे में डिस्कस करना है, ठीक है।
अम्फान साइक्लोन क्या है, कैसे आया, ठीक है, कहाँ कहाँ आया, तो देखते हैं सबसे पहले अम्फान साइक्लोन के बारे में। यह क्या है, महाचक्रवात में बदला। कब बदल गया? 20 मई को, क्योंकि ये डेट याद रखनी है आपको। अपने भारत में कोलकाता यानी कि वेस्ट बंगाल की बात करते हो, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की, तो उस पर जितना भी प्रॉब्लम आया, जो भी इम्पैक्ट पड़ा, वो कब हुआ? 20 मई को हुआ, ठीक है। तो याद रखना आपको 20 मई को भारत में आया। तो ये महासाइक्लोन यानी कि आप बोलोगे सुपर साइक्लोन में कब बदला, तो ये 20 मई को बदल गया, ठीक है। इससे पहले 1999 में, मीन्स आज के 21 साल पहले, ऐसा ही एक सुपर साइक्लोन कहाँ आया था? उड़ीसा में आया था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। चक्रवाती तूफान अम्फान बंगाल की खाड़ी के ऊपर भीषण चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया, जिससे उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के कई तटीय जिलों में तेज रफ्तार हवाओं के साथ भारी बारिश हुई। इतना पॉइंट आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तूफान का केंद्र उड़ीसा के पारादीप से 980 किलोमीटर दक्षिण में, पश्चिम बंगाल के दीघा से 1130 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में और बांग्लादेश के खेपुपारा से 1250 किलोमीटर दूर दक्षिण और दक्षिण पश्चिम में स्थित है, ठीक है। तो ये तूफान का केंद्र याद रखना है कहाँ कहाँ पर, उड़ीसा के पारादीप। देखो ये है उड़ीसा, तो यहाँ पर उड़ीसा के जस्ट बगल में ही पारादीप पोर्ट था, ठीक है। और यहाँ पर जो महानदी गई है, ठीक है, महानदी रिवर है, और ये इसको रास्ता दे देता है, इसीलिए तबाही ज़्यादा हो जाती है। और इसी तरीके से वेस्ट बंगाल की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हुगली नदी है, ठीक है, हुगली नदी है, और ये इसको इस तरीके से एक रोड का काम कर देता है वाटर, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसीलिए भारी तबाही हो जाती है। तो आपको ये समझना होगा कि इसका केंद्र कहाँ कहाँ पर है, तो उड़ीसा के पारादीप, ठीक है, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश। तो ये जगह आपको याद रखनी है। नेक्स्ट बात, अगर आपके मन में ये आता होगा कि अम्फान इसका नाम रखा कौन, ये जो डिफरेंट डिफरेंट के साइक्लोन होते हैं इनका नाम कौन रखता है, ठीक है, हु डिसाइड इट्स नेम। तो ये इतना सबसे पहली बात आप इसमें ये समझो कि जो कोई भी चक्रवात होता है उसका नाम उस एरिया पर डिपेंड करता है जहाँ पर वो आया होता है या जहाँ पर वो आने के चांसेज होते हैं, उसके जगह पर, उस क्षेत्र पर निर्भर करता है उसका नाम, ठीक है। जैसे अगर हम बात करते हैं इंडियन ओशन रीजन की, ठीक है, भारतीय महासागर क्षेत्र के चक्रवात का नाम 2000 में ही शुरू कर दिया गया था। मीन्स अगर जो भी आपके इंडियन ओशन रीजन में साइक्लोन आते हैं उनका नाम 2000 में ही रखना शुरू कर दिया गया था। लेकिन इसका जो पूरा फॉर्मूला तैयार कर दिया गया वो कब तैयार हुआ था? 2004 में तैयार हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या है, टोटल कुछ कमेटियां बैठती हैं और कुछ, जैसे अगर हम भारतीय महासागर की बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल आठ कंट्री हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं, जो अपने अपने नाम देते हैं, लिस्ट देते हैं, ठीक है, अपनी तरफ से, और जो सबसे लास्ट वाला नाम होता है वही चुना जाता है। तो ये जो आठ स्टेट हैं उनके कंट्री हैं उनके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं। तो इसी आठ कंट्री में से थाईलैंड ने सबसे आखिरी नाम दिया था अम्फान का, मतलब उससे पहले अभी तक कोई तूफान नहीं आया था, इसीलिए अम्फान जो है इस वाले साइक्लोन का नाम रख दिया गया, ठीक है। इसका नाम अम्फान 2004 में ही डिसाइड हो गया था। तो याद रखना है आपको, नाम कौन रखता है तो उस रीजन पर डिपेंड करता है, जो कमेटियां या जो कंट्री होती हैं वही डिसाइड करते हैं, वो अपना सुझाव देते हैं, ठीक है। दुनिया भर में तूफानों के नाम पांच कमेटियां फाइनल करती हैं। इन कमेटियों के नाम आपको समझ आना चाहिए। Escape typhoon committee, escape panel of tropical cyclone, R A one tropical cyclone committee, R A four और R A five tropical cyclone committee, ठीक है। R A one, R A four और R A five tropical cyclone committee और इसके panel of tropical cyclone, इसके टाइफून कमेटी, ये पांच कमेटियां हैं, ठीक है, जो फाइनल करती हैं दुनिया भर में कोई भी तूफान आए उसका नाम फाइनल करती हैं, ठीक है। सबसे पहले विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने चक्रवातों के नाम रखने की शुरुआत की थी। तो ये भी याद रखना आपको किसने शुरू किया था, तो आप क्या बोलोगे, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने सबसे पहले चक्रवात साइक्लोन के नाम रखने शुरू किए थे। वहीं भारत में तूफानों का नाम देने का चलन कब से शुरू हुआ? 2004 से शुरू हुआ। भारत के साथ साथ अब देखो यहाँ पर वही है आठ, मैंने क्या कहा, आठ देश जो कि हमारे इंडियन ओशन के नाम डिसाइड करते हैं, ठीक है, कि वहाँ पर कौन से साइक्लोन आते हैं। तो भारत के साथ साथ पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, म्यांमार, ओमान और थाईलैंड, ठीक है, इन्होंने भी तूफानों का नाम देने का फार्मूला तैयार किया। इन आठ देशों की ओर से सुझाव दिए गए नामों के पहले अक्षर के अनुसार उनका क्रम तय किया जाता है, ठीक है, उसी क्रम के अनुसार ही चक्रवात के नाम रखे जाते हैं। इन सभी आठ देशों ने वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को तूफानों के नाम की लिस्ट दी हुई है। इसमें भारत ने क्या क्या नाम दिए हैं देखो, अग्नि, बिजली, मेघ, सागर, आकाश जैसे नाम दिए। वहीं पाकिस्तान ने नीलोफुर, बुलबुल, ठीक है, और तितली जैसे नाम दिए। इन्हीं नामों में से वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन तूफान का नाम रखती है। मीन्स ये जो आठ कंट्रीज हैं इंडियन ओशन रीजन के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये क्या करते हैं, अपने अपने नाम भेजते हैं और जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल्स आप जिसको बोलते हो डब्ल्यू एम ओ, ठीक है, ये क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि यहाँ पर कौन सा नाम सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो अम्फान नाम आपको मैंने बता दिया कि थाईलैंड की तरफ से भेजा गया तूफान का नाम चुना गया था, तो भारत में आए तूफान का नाम अम्फान रख दिया गया, ठीक है।
और ये जो नाम दिए जाते हैं ना, जो चक्रवात आता है, ये भेजे गए नामों में से बारी बारी एक एक नाम चुना जाता है। और आपको पता ही है कि भारत में दस साल तक एक नाम दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ठीक है। और ये सब चीज़ें तो ठीक हैं, बेसिक हैं। पिछले साल चक्रवात फोनी सहित कई चक्रवातों का सामना कर चुके उड़ीसा ने खतरे वाले इलाकों में 11 लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने के लिए विशेष इंतजाम किए थे, ठीक है। तो क्या होता है कि अब ज़्यादातर जो साइक्लोन आता है ना, ये कहाँ पर आता है, जहाँ पर ओशन रीजन या सी रीजन होता है वहाँ पर आता है। और वो जब लैंड तक पहुँचते हैं ना, तो उनका जो अटैक होता है, थोड़ा सा इम्पैक्ट होता है, वो कम हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा जो चक्रवात का फ़र्क पड़ता है, इम्पैक्ट पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, वो तटीय एरिया यानी कि कोस्टल एरियाज में जो रहते हैं, कोस्टल रीजन में जो लोग रहते हैं, उन पर ज़्यादा इसका इम्पैक्ट पड़ता है। तो इसीलिए जब 20 मई को सुनाई दिया कि साइक्लोन अम्फान आने वाला है, तो पीएम मोदी जी ने क्या किया, पहले से ही मीटिंग बुलाई और उसके लिए वहाँ के लोगों को सुरक्षित वहाँ से निकाला गया ताकि उनका कोई नुकसान ना हो सके, ठीक है। अब बात आती है कि अम्फान का मतलब क्या होता है। तो अम्फान का मतलब होता है स्काई, आकाश, ठीक है। नेक्स्ट बात हम करते हैं, तो यह तूफान बंगाल की खाड़ी में उठा, जिसका प्रभाव कहाँ कहाँ पर, कोलकाता, उड़ीसा के तटीय मैदानों में पड़ा। और यहाँ पर देखो, जो ये चक्रवात होता है ना, तूफान, स्टॉर्म, साइक्लोन होता है, ये साइक्लोन अपने साथ क्या-क्या लेकर चलता है। मीन्स अगर आप बोलो कि साइक्लोन एसोसिएटेड विद, किसके साथ ये एसोसिएटेड होता है, तो आप क्या बोलोगे यहाँ पर, साइक्लोन अपने साथ स्टॉर्म, टोरेंटियल रेन और स्ट्रॉन्ग विंड्स, मीन्स तूफान, मूसलाधार बारिश और तेज हवा लेकर आता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपको क्या बोला कि ये बंगाल की खाड़ी, ठीक है, बंगाल की खाड़ी से उठा, ये इसका केंद्र रहा है। और इसका प्रभाव कहाँ पर, कोलकाता और उड़ीसा के तटीय मैदानों में। ये है कोलकाता, यहीं से हुगली नदी जाती है, ये इसको रास्ता दिया, ठीक है। और इधर है आपका ये पारादीप पोर्ट, जो कि उड़ीसा के लिए जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा। स्टार्ट कब हुआ था ये, 16 मई 2020 को इसका सिलसिला थोड़ा-थोड़ा शुरू हो गया था, ठीक है। 21 मई को ये पूरी तरीके से अपना इम्पैक्ट छोड़कर जा चुका था और 20 मई को सबसे ज़्यादा खतरनाक मंजर इसका देखने को मिला था, ठीक है। और इसे सुपर, सुपर साइक्लोन नाम दिया गया क्योंकि इसकी स्पीड ज़्यादा थी, लेकिन एवरेज स्पीड आपको याद रखनी है कि 185 से 190 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड इसकी रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अच्छा हाँ, ये देख लेना, आईएमडी जो है, आईएमडी, इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। वो उन्होंने क्या किया, कैटेगराइज किया है कि इतने से इतने स्पीड की साइक्लोन होगी तो वो किस में होगी, वो स्टॉर्म होगा, डिप्रेशन होगा, ठीक है, या सुपर साइक्लोन होगा। तो उन्होंने क्या किया है, यहाँ पर एक स्केल तैयार किया है जो ट्रॉपिकल साइक्लोन इंटेंसिटी स्केल के नाम से जानी जाती है, ठीक है।
नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जो इसके इफेक्ट में आई, यानी कि फैटिलिटीज़ बाय कंट्री, देशवार हताहतों की सूचियों में अगर देखोगे तो बांग्लादेश को नुकसान हुआ, भारत और श्रीलंका, ठीक है। स्टार्ट इसका तेरह मई से श्रीलंका में ही भारी बारिश और तूफान हल्का हल्का आना शुरू हो गया था, ठीक है। तेरह मई के बाद सीधे अपना देखोगे तो फिर बांग्लादेश और बंगाल, भारत में भी इसका प्रभाव आपको देखने को मिला। अब हम बात करते हैं कि ये जो चक्रवात है इसके कारण इम्पैक्ट क्या पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है, वो चीज़ें आप देखोगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं राइज इन रिवर लेवल, जो नदियां हैं, ठीक है, उनमें क्या हुआ, उनका लेवल क्या हुआ, ऊपर उठ गया। क्यों, अब ये देखो, आप समझो पहले इन चीज़ों को अच्छे से। अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, ये हल्दिया, हल्दिया पोर्ट है, ठीक है। तो ये हल्दिया पोर्ट देखोगे आप तो ये एक हुगली नदी यहाँ से जाती है, ये जो है ये एक पाथ दे रही है किसको, कोलकाता को एक पाथ देती है हुगली नदी, और ये किसकी गंगा जानी जाती है, तो ये कोलकाता वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल की गंगा के नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर जो पॉइंट याद रखना है वो क्या है, ये जो इस फिगर में तो आपको समझ आ गया होगा कि इसको इसलिए दिखाया गया है कि यहाँ पर हल्दिया पोर्ट है और उसके बाद ये जो वाइड रास्ता आपको दिख रहा है ये क्या है, हुगली नदी है, जिसे कलकत्ता की, कोलकाता की क्या बोला जाता है, गंगा नदी बोला जाता है, और ये बत्तीस किलोमीटर वाइड है, ठीक है। ये यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि बत्तीस किलोमीटर चौड़ी है, तो ये बहुत बढ़िया रास्ता दे दिया तूफान को इंटर करने का, क्योंकि तूफान जो होता है वो नमी के साथ जाता है और नमी जब पानी होगा वहाँ पर तभी होगा, और ये नदी में पानी था तो ये इसको रास्ता मिल गया। इसी तरीके से आप देखोगे उड़ीसा वाला रीजन कि यहाँ पर पैरादीप, पारादीप पोर्ट था और ये है जो उड़ीसा कटक से होते हुए, तो ये रास्ता मिल गया। कौन सी नदी है ये, महानदी नदी है, ठीक है, ये महानदी है और ये कौन सी थी, हुगली नदी थी। तो इस तरीके से ये दोनों नदियाँ जो मिल गईं, इसमें क्या हुआ, अब यहाँ पर इसको इस डायग्राम से पहले समझो, moisture supply is cut off. अब ये है लैंड, वो सॉरी ओशन रीजन है, ठीक है। तो आपको क्या समझना है, जो ओशन रीजन होता है, ठीक है, वहाँ पर अब ये जब चक्रवात उठता है तो नमी इस अपने साथ लेकर चलता है। नमी जैसे ही ये क्या करेगा, ओशन को छोड़ेगा और लैंड रीजन में इंटर करेगा, ठीक है। तो नमी क्या हो जाएगी, अपने आप ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, कट जाएगी। नमी तो हट गई वहाँ से। तो अब यहाँ पर धीरे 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 जैसे ये आगे बढ़ेगा, इसका इम्पैक्ट धीरे धीरे क्या होता है, फिर कम होने लगता है, ठीक है। ये बात आपको समझ आ गई होगी। तो इसलिए यहाँ पर उड़ीसा और ब-, पश्चिम बंगाल यानी कोलकाता में ही ज़्यादा लॉस देखने को मिला है आपको, कहाँ पर, इंडिया में, ठीक है। ये बात आपको समझ आ गई होगी। और इससे क्या होता है, अब वाटर लेवल, क्योंकि जब स्टॉर्म आ रहा है, तूफान आ रहा है, विंड्स चल रहे हैं, ठीक है, तो क्या होता है, जो रिवर होती है वो फ्लड हो जाती हैं वाटर से। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइज इन रिवर लेवल, यानी कि नदियों का पानी क्या होता है, बहुत ज़्यादा ही ऊपर उठ जाता है। अब हम बात करते हैं ओवरफ्लो ऑफ सी वाटर। अब जो समुद्री पानी है, समुद्र का पानी है, वो भी क्या होगा, ओवरफ्लो करेगा भाई, बढ़ जाएगा। तो ये समुद्री पानी आपको पता है ज़्यादातर जो सी और ओशन होते हैं इनका पानी कैसा होता है, सॉल्टी होता है, नमकीन खारा पानी होता है ना, साल्टी होता है। तो अब ये जैसे ही क्रॉप में इंटर करेंगे, ठीक है, या फिर जैसे ही ये तालाब में इंटर करेंगे तो वहाँ पर जो भी ह्यूमन बीइंग आप तो रहेंगे नहीं, आप जैसे बोलोगे कि वहाँ पर जो भी ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या फिर फिशेज़ हैं, ठीक है, उनके लिए नुकसान पहुँचेगा बहुत ज़्यादा ही, है ना। अब जो फिशेज़ हैं वो क्या होंगी, मर जाएंगी पानी में, क्योंकि सैलाइन वाटर है। तो आपने क्या देखा कि पहली चीज़ तो ये फ़िश के लिए कहाँ पर आ, आप देखोगे कि जैसे नदी हो गया या फिर महासागर हो गया, तो उसमें जो ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं उनके लिए साल्टी वाटर क्या हो गया, बहुत ही नुकसानदेह हो गया और उनकी डेथ हो गई। इसके बाद अगर आप देखोगे, अगर हम क्रॉप प्रोडक्शन में बात करेंगे तो ये जब सॉल्टी वाटर है ये कहाँ पर, मैदानों में चला गया, खेतों में चला गया। अब खेत में चला गया तो पूरा क्या हो गया, सॉल्ट सा खारा पानी आ गया, जो कि वहाँ की पैदावार को, वहाँ की ज़मीन को बंजर कर दी। और जब ज़मीन बंजर हो जाएगी तो ये कुछ सालों के लिए वहाँ की पैदावार को भी क्या करेगा, कम कर देगा। बाकी जो क्रॉप्स थे उनका नुकसान तो हुआ ही, लेकिन आने वाले कुछ समय के लिए भी वो फील्ड कैसी हो गई, बंजर हो गई, बैरन हो गई, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ें इतनी समझ आ गई होंगी। तो इनका इम्पैक्ट किस पर पड़ा है, तो आप देखोगे क्रॉप पर और फिशरी सेक्टर पर इनका इम्पैक्ट पड़ा है, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं डैमेज टू कोस्टल होम्स, ठीक, तो जो तट के किनारे, ये जो तटीय रीजन है, कोस्टल रीजन है, उनके किनारे जो घर बसे हुए थे ये ज़्यादातर किसके बने होते हैं, ये चीप मटेरियल के बने होते हैं, ठीक है। आप कह सकते हो कि जो सस्ती मात्रा में मिलती हैं चीज़ें, रॉ मटेरियल्स, उन्हें उनसे ये घर बनाते हैं, क्योंकि आए दिन वहाँ पर कोई ना कोई प्रॉब्लम आती रहती है। तो अब ये किससे बनाते हैं, ओवन मैट से बना देते हैं, मड या कीचड़ से बना देते हैं, या फिर ये मेटल सीट से बना देते हैं, जिसे आप लोग टिन या चादर कह सकते हो, ठीक है। या फिर ये क्या करते हैं, कच्ची दीवारें या सैंड से भी बना देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको समझना है। तो जब ये ये घर बना देते हैं तो जैसे ही तूफान आता है इनका घर क्या हो गया, सब तबाह हो गया, गिर गया, टूट गया, ठीक है। तो ये कैसे हो गए, होमलेस हो गए, ठीक है। हाँ ठीक है, इनका घर जो है थोड़ा सा सस्ता होता है तो वो फिर से बन जाएगा एक हफ्ते दो हफ्ते में, लेकिन वो करंट टाइम के लिए क्या हो जाते हैं, होमलेस हो जाते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा कि कोस्टल होम्स किस तरीके से पूरे एकदम टूट गए या ख़राब हो गए। नेक्स्ट इम्पैक्ट अगर हम देखते हैं, collapses of tree and building. अब जब ट्री और बिल्डिंग की बात करते हैं तो देखोगे बहुत सारे पेड़ पौधे टूट गए, बहुत सारे घर गिर गए, ठीक है, बिल्डिंग्स गिर गई। आपने क्या देखा, इस अगर डायग्राम में देखते हो तो यहाँ पर ये पेड़ पौधे गिरे हैं, इन्होंने क्या किया है, रास्तों को ब्लॉक कर दिया है। अब जब रोड ब्लॉक हो जाएगा तो ट्रांसपोर्ट का आवागमन क्या होगा, रुक जाएगा, ठीक है। अब जब ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाएगा तो बहुत चीज़ों में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है।
आप समझ सकते हो कि कोई जैसे कि कुछ चीज़ें पहुंचानी हो, राहत सामग्री का कोई काम करना हो, रोड ब्लॉक हो गया, ठीक है, तो इससे क्या हो गया, पूरा का पूरा ट्रांसपोर्टेशन डिस्टर्ब हो जाता है। अब अगर आप दूसरा इसका नेक्स्ट फिगर देख रहे हो तो आपने यहाँ पर क्या देखा, आ, ये वायर जो होते हैं ये स्नैपिंग कर जाते हैं, यानी कि गिर जाते हैं, टूट जाते हैं। जैसे ये इलेक्ट्रिक वायर जब कट ऑफ कट जाते हैं, ठीक है, इनका सप्लाई क्या होता है, जैसे ये गिर गए तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई कैसी हुई, कट गई। अब जब इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई कट जाती है तो आपने देखा होगा कि कम्युनिकेशन फील्ड में बहुत ज़्यादा ही लॉस हो जाता है, क्योंकि कम्युनिकेशन करना मुश्किल हो जाता है। तो आप देखोगे कि किसको लॉस हो रहा है, पब्लिक के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर दोनों को ही लॉस होता है। यहाँ पर आप इस फिगर में देख रहे हो तो पेड़ है वो किस पर गिर गया है, आपने देखा यहाँ पर ट्रांसपोर्ट पर गिर गया। तो ये आ, क्या हुआ, एक तरीके से देखोगे तो एसेट्स का नुकसान हुआ ना, तो जो चीज़ें बनी हैं वो भी ख़राब हो गई। तो आपने क्या देखा कि कोलैप्स कोलैप्स जब हो रहा है ट्री और बिल्डिंग का तो बहुत सारा ही लॉस हो रहा है, चाहे वो पेड़ के गिरने से सामान टूट रहा है, घर टूट रहा है, आवागमन रुक रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होंगी जो कि पब्लिक और प्राइवेट दोनों के एसेट्स का क्या हुआ, यहाँ पर खामियाजा हो रहा है, यानी कि चीज़ें टूट रही हैं, ख़राब हुई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अब बहुत सारे मात्रा में क्या हुए, पेड़ पौधे गिर गए, और पेड़ पौधे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। पता है आपको कि ये क्या करते हैं, हमको ऑक्सीजन देते हैं और हमसे क्या लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। जो हमारे इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड है उसको क्या करते हैं, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें भी समझना है कि पेड़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि जो लगभग बता रही हूँ मैं कि सौ पेड़, ठीक है, सौ पेड़ जो हैं ये कम से कम तिरपन टन, ठीक है, fifty three ton carbon dioxide को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, यानी कि हटा देते हैं, आ, किल कर देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को ये, या एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो हंड्रेड पेड़ लगभग तिरपन ton, fifty three ton of carbon dioxide को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। और भी जो एयर पोल्यूशन होते हैं तो उसमें से भी four thirty pounds, four thirty pounds air pollution, ठीक है, जो भी एयर पॉल्यूटेंट होते हैं उनको भी ये क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। तो आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब ये चीज़ें गिरने से बहुत सारी चीज़ें आपने देखा होगा, जैसे मान लो सरकारी बिल्डिंग गिर गई, ठीक है, जब सरकारी बिल्डिंग गिर गई तो वहाँ पर भी बहुत चीज़ों का नुकसान होगा, क्योंकि वहाँ पर कुछ पब्लिक के डॉक्यूमेंट्स रखे होंगे, कुछ गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स रखे होंगे, तो वो क्या होंगे, वो या तो डैमेज हो जाएंगे या तो लॉस्ट हो जाएंगे, फिर दोबारा वो मिल नहीं पाते हैं, ठीक है, तो इसका भी नुकसान हुआ। अगर किसी स्कूल की बिल्डिंग गिर गई है तो वहाँ पर बच्चों की बुक्स, सर्टिफिकेट, ठीक है, बहुत सारी आप देखोगे वहाँ पर भी लॉस होगा स्टूडेंट के लिए। तो आपने ये भी चीज़ें, ये सब चीज़ें क्या हैं कि इनका असर काफ़ी समय तक रह जाता है, क्योंकि ये चीज़ें इतनी जल्दी रिकवर नहीं हो पाती हैं, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट्स भी समझ आ गया होगा। माइग्रेशन और डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल, अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कम से कम 20 लाख लोगों को क्या किया गया था, शेल्टर होम में शिफ्ट किया गया था।
अब इसके पहले ही शेल्टर होम में कौन शिफ्ट है, कोविड नाइन्टीन के पेशेंट या फिर जो मजदूर हैं जो बाहर जाने वाले थे उन लोगों को शिफ्ट किया गया शेल्टर होम में, ठीक है। अब जब ये शेल्टर होम में शिफ्ट किए गए तो यहाँ पर क्या हुआ, बहुत ज़्यादा, अ, लोग इकट्ठा हो गए, है ना, टुगेदरनेस बढ़ जाएगी। तो इससे भी क्या होगा, एक तो बीमारी के चांसेस रहेंगे ही रहेंगे, खाना पीना ना मिलने की प्रॉब्लम्स आती है। तो आपने क्या देखा है कि अगर ऐसी कोई आपदा आती है, डिजास्टर होता है, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो माइग्रेट हो जाते हैं और डिस्प्लेस हो जाते हैं, उसके लिए उनको बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। नेक्स्ट बात हम करते हैं रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैंड की। किसकी? रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैंड की। इसका मतलब क्या हुआ, जब बहुत तेज़ ही विंड चल रही है और जो ये विंड की स्पीड थी कितनी थी, लगभग एक सौ पचासी किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड थी, उससे ज़्यादा भी हो गई थी, ठीक है। तो हुआ क्या, जब ये इतने तेज़ थी तो ये क्या करेगा, अपने साथ रेत यानी कि सैंड को बहा कर ले गया, ठीक है। तो ये जो सैंड थे इनको इन्होंने क्या किया, जो वेस्ट बंगाल था और जो उड़ीसा, ठीक है, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के डेल्टाइक रीजन में जो डेल्टा वाले क्षेत्र थे वहाँ पर क्या किया, सैंड को फ्लो हो गया। अब जैसे ही वहाँ पर सैंड स्प्रेड हुआ तो वहाँ के कुछ फील्ड थे, ठीक है, वहाँ के कुछ फील्ड थे, खेत थे जहाँ पर सैंड पूरा तरीके से एकदम बालू पूरा रेत फैल गया। अब जब वहाँ पर सैंड फैल गया तो क्या होगा, उसकी फर्टिलिटी कम हो गई, यानी कि उसकी उपज कम हो गई। अब जब वो ज़मीन उपजाऊ कम हो गई तो वहाँ पर प्रोडक्टिविटी भी क्या होगी, कुछ समय के लिए कम हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने देखा कि रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैंड का क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं किसकी, आउटब्रेक ऑफ इन्फेक्स, इन्फेक्शस डिसीज, यानी कि क्या होगा, इससे कुछ बीमारियां भी हो सकती हैं, जैसे कि जब ये पानी ओवरफ्लो हो रहा है, ठीक है, जब ये पानी ओवरफ्लो होता है तो, अ, आप देखोगे कि कुछ कुएं में पानी भर जाएगा, जो लोग होते हैं वो कुएं से भी पानी लेकर पीते हैं। तो अब ये पानी कैसा हो गया आप देखोगे तो कंटेमिनेटेड वाटर हो गया, यानी कि प्रदूषित जल हो गया, कंटेमिनेटेड वाटर हो गया। जब ये जल प्रदूषित हो गया तो यही जल तो कहाँ गया, कुएं में गया। और जो वहाँ के ओपन एरिया वाले लोग हैं वो क्या करेंगे, उस कुएँ का जल यूज करेंगे और जब वो पिएंगे तो इससे बहुत सारी पानी वाली जो प्रॉब्लम होती है, उससे जो बीमारियाँ होती हैं like typhoid, diarrhoea, dengue, dysentery, ठीक है, ये सारी बीमारियाँ उनमें होंगी, ठीक है। इससे क्या होगा, लॉस ऑफ लाइफ, बहुत सारे लोग बीमार होंगे, पैसे हैं नहीं कि वो इलाज करा पाएंगे प्रॉपरली, तो इससे बहुत सारे लोगों के जान जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है, कि हमको सबसे ज़्यादा लॉस किसका हुआ, बायोडाइवर्सिटी का, जैव विविधता का हुआ। कैसे हुआ, पेड़ पौधे गिरे, ठीक है, उस एरिया के जितने भी जानवर थे उनका, ठीक है, इस तरीके से इन लोगों का लॉस हुआ। तो लॉस हुआ तो किसका लॉस हो रहा है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा है। अब वहीं पर आप देखोगे सुंदरवन डेल्टा, ठीक है, क्या है, सुंदरवन डेल्टा की बात अगर हम कर लेते हैं तो ये जो सुंदरवन डेल्टा है इस पे दोनों का अधिकार है। किसका अधिकार है आप बोलोगे, भारत का भी अधिकार है और बांग्लादेश का भी अधिकार है, ठीक है। दोनों ही क्या करते हैं, सुंदरवन डेल्टा को शेयर करते हैं। अब ये भी तो अफेक्ट हुआ ना, इस सुंदरवन डेल्टा भी अफेक्ट हुआ। और यहाँ पर आप इसको दूसरे नाम से अगर देखोगे तो ये मैंग्रोव फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर जो रहने वाले स्पेसीज हैं यानी कि छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म हैं, उनकी भी क्या हो जाएगी, सैल्टी वाटर के कारण, उनकी खारे पानी के कारण उनकी भी डेथ हो सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हुआ। तो यही चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं जो मैंने बोला आपको। तो इस तरीके से इनका इम्पैक्ट आपने देखा कि क्या-क्या चीज़ें कितनी हुई, ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ पर कुछ आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लो कि क्या-क्या चीज़ें हैं। जैसे आ, इसका नाम सुपर साइक्लोन क्यों पड़ गया, तो मैंने आपको क्या बोला यहाँ पर जो आईएमडी है, ठीक है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, उन्होंने क्या किया है, एक साइक्लोन इंटेंसिटी स्केल सेट किया है। लेकिन इसका नाम जब आपको मैंने बोला कि एक सौ पचासी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, तो आपका मन जाएगा कि नहीं ये तो एक्सट्रीमली सेवियर साइक्लोन स्टॉर्म हो गया। लेकिन इसको सुपर साइक्लोन का नाम क्यों दिया गया, क्योंकि कम से कम तीन मिनट तक इसकी स्पीड जो रही है तीन दो सौ चालीस किलोमीटर पर घंटा रहा है, ठीक है। तो इसी की वजह से, और उसके बाद वन मिनट के लिए अप्रॉक्स इसका स्पीड जो हो गया था दो सौ साठ किलोमीटर पर आवर भी हो गया था, तो इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया गया था, सुपर साइक्लोन रख दिया गया था, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं कि डैमेज जो हुआ है उसमें कितना, मतलब अगर पैसे की बात की जाए तो कितना नुकसान हुआ है, तो लगभग लगभग थर्टीन पॉइंट फोर बिलियन, ठीक है, इससे ज़्यादा का नुकसान हुआ है। आपको इतने पॉइंट्स यहाँ पर याद रखने हैं और बाकी चीज़ें मैंने बता दी हैं। कब आया था भारत में, तो भारत में याद रखना आपको बीस मई, और अगर श्रीलंका का पूछता है तो वहाँ पर तेरह मई से ही स्टार्ट हो गया था, धीरे धीरे फिर सोलह मई, फिर अट्ठारह मई, और ख़ासकर जो इसका इम्पैक्ट हमें देखने को मिला अपने भारत में सबसे ज़्यादा वो बीस मई को ही देखने को मिला, और डिसिपेट हो गया ये इक्कीस मई को और फॉर्म हुआ था ये सोलह मई को, कहाँ पर, bay of bengal के नियर, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको समझ के रखनी है किसके बारे में, अम्फान तूफान के बारे में। अब आपसे इस पे चाहे ऐसे लिखने को बोले या आपसे बोले कि इससे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे, तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। इसी तरीके से हम आपको और अदर जो साइक्लोन आया है या फिर कोरोना आया उसके भी अपडेट का एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.